दलहनी फसलों में चना एक प्रमुख फसल है। फली छेदक एक प्रमुख कीट है, इसको हम ग्राम पॉट बोरर भी कहा जाता है। इस कीट का वयस्क अवस्था करीब करीब 700 से 900 अंडे को पत्ती, फूल और फलियों पर देती है। अंडे से बाहर आने के बाद सुंडियां प्राथमिक अवस्था में पत्तियों का खा जाता है। बड़े होने पर सुंडियां फलियों को कहा जाता है। और इस आ, कीट का हानि का लक्षण विभिन्न तरह है, जैसे कि सुंडियों का आधा शरीर फलियों का अंदर रहता है और शेष भाग बाहर रहता है। और इस सुंडियों का रंग कई तरह का होता है, जैसे कि हरे रंग से लेकर भूरे रंग तक। इस फली छेदक कीट से अलावा एक और प्रमुख कीट है, वो है स्पोडोप्टेरा एक्सिगुआ एवं बीट आर्मीवर्म। इस कीट का वयस्क अवस्था अंडे को पत्तियों के नीचे गुच्छे में देते हैं। शुरुआत में सुंडियां पत्तों को खाकर पेपर जैसा बना लेती है। बड़े होने पर सुंडियां फली और फूल को खाकर नुकसान पहुंचाते हैं। इन बताए गए प्रमुख कीटों का नियंत्रण के लिए हम एकीकृत कीट प्रबंधन करना जरूरी है। इसमें पहले है कि चने के कटाई के उपरांत गहरी जुताई करना है, जिससे कीट का कोश अवस्था नष्ट होगा। और दूसरा, चने का बुआई समय पर करना चाहिए और कीट प्रतिरोधी किस्मों का उपयोग करना चाहिए। बुआई करते समय चने के साथ 50 ग्राम रबी ज्वार या सूरजमुखी का बुआई करना चाहिए, जिससे ये जो सूरजमुखी और रबी ज्वार पक्षी को बैठने के लिए जगह दे देंगे और पक्षियों कीटों को खा जाते हैं। और ये जो कीटों का निगरानी के लिए हम फेरोमोन ट्रैप्स का उपयोग करना चाहिए, जैसे कि एक एकड़ में पांच का हिसाब से इसको फेरोमोन ट्रैप्स को लगाना चाहिए। जैविक कीटनाशकों का उपयोग करना चाहिए, जैसे कि पाँच प्रतिशत नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट अथवा अजाडिरक्टिन 300 ppm पाँच एम एल प्रति लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। साथ में और जैविक कीटनाशकों जैसा H N P V, S C N P V पाँच सौ एल ई प्रति हेक्टेयर के हिसाब से छिड़काव करना चाहिए। और अंत में जरूरी पड़ेगा तो सी आई बी एस सी सिफारिश किए जाए रासायनिक कीटनाशकों जैसा कि क्लोरांट्रिनिप्रोल 18.5 एस सी पाँच एम एल अथवा एमामेक्टिन बेंजोएट 5 एस टी 4 ग्राम प्रति 10 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए। धन्यवाद।